आज हम बात करने वाले हैं addition of an account holder कि already आपका एक account चल रहा है और आप उसमें किसी को add करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं पहले तो name addition के case में कुछ preconditions होती है अगर आपके account में freeze लगा है या lean लगा है या attachment order है आपके account में उस case में जो है name addition नहीं हो पाएगी दूसरा precondition यह है कि अगर आपका account loan का है loan account है उस case में भी नाम का addition नहीं हो पाएगा तो अब अगर आपने नाम का addition किसी account में करवाना है तो उस case में जो भी account holder है और जिसको आपने add करवाना है दोनु लोगों को ब्रांच में जाना पड़ेगा और एक नया account opening form sign करना पड़ेगा और नय account opening form के साथ आपको mode of operation के भी बारे में बताना पड़ेगा कि कैसे आप उस account को operate करना चाहते हैं उसके बाद जिस भी account holder को आपने add करना है उसकी KYC details भी आपको bank को देनी पड़ेगी एक बार जब आपने ये details दे दी हैं तो आपके request जो है वो process की जाएगी और आपके नाम को add कर दिया जाएगा जब भी आपका नाम ये add हो जाएगा नए account में तो आपको intimation आजाएगी उसके बाब आप नई checkbook के लिए apply कर सकते हैं जिसमें दोनु holders का नाम mention होगा और अपनी transaction को आप future में process कर सकते हैं तो this was all about name addition in an account तो do subscribe to our YouTube channel and like and share this video as much as you can Thank you